हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं एक बहुत अच्छी रेसिपी जो केवल आज बेसन और सूजी से बनाएँगे। हमने लिया बेसन और सूजी, जितना बेसन लिया उतनी ही सूजी लिए। एक बाउल में बेसन को डाल लेंगे, इसका आटा गूंथ लेंगे, थोड़ा सा डालेंगे नमक। बेसन में हम थोड़ा सा नमक डाल करके इसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा गूंथ लेंगे। टाइट, बिल्कुल ज़्यादा गीला नहीं बनाएँगे क्योंकि बेसन जल्दी गीला हो जाता है, इसलिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। आटा गूंथ करके इसके हम गोले से बना लेंगे पेड़ा जैसे। बेसन बहुत चिपकता है हाथ में। जो आज हम रेसिपी बना रहे हैं वो बहुत टेस्टी बनेगी और बिना मावा के, बिना खोया के आज हम बना रहे हैं केवल बेसन और सूजी से। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। बेसन को हम गूंथ लेंगे जब उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी लोई काट लेंगे, जैसे पेड़ा बनाते हैं पेड़ा के बराबर। आप लंबे साइज़ की भी बना सकते हैं या फिर गोल जैसे पेड़ा बनाया जाता है वैसे ही बना लें। हमने पेड़ा जैसे बनाए हैं। अब रखेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा उसमें हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। गैस को बिल्कुल स्लो रखेंगे जिससे जितनी ज़्यादा धीरे धीरे पकेंगे उतने ही अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँगे। इन्हें फ्राई करके हम रख लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब एक बड़ी थाली लेंगे, उसमें लेंगे दो कटोरी मैदा या फिर आप आटा कुछ भी ले लें। उसमें डालेंगे दो चम्मच तेल या फिर घी डाल लें। इससे मोयन लगा रहे हैं, अच्छे से मिला देंगे। इससे जो हम नाश्ता बनाएँगे बहुत क्रिस्पी बनेगा, खस्ता। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा गूंथ करके रख देंगे। जैसा रोटी के लिए आटा बनाते हैं वैसा ही आटा बनाएँगे। अब इसे ढक करके रखेंगे हम आधा घंटा के लिए, जब तक हम जो नाश्ता बनाना है उसकी स्टफिंग बनाएँगे। जो हमने बेसन के पेड़े तले थे उसे हम अच्छे से मैश कर देंगे या फिर आप मिक्सी में भी पीस लें अगर अच्छे से ठंडे हो जाएं, पर हाथ से भी अच्छे से मैश हो जाते हैं आराम से। ऐसी स्टफिंग आप ज़रूर बनाइए, बहुत टेस्टी लगेगी। जब आप खोया की gujiya बनाओगे, खोया की gujiya आपको इतनी अच्छी नहीं लगेंगी, ये स्टफिंग बिल्कुल खोया की तरह लगेगी जो आज हम बना रहे हैं। अब रखेंगे एक पैन, पैन में डाल लेंगे सूजी, उसे अच्छे से भूंज लेंगे सूजी को। बिना घी के हम आज सूजी भूंजेंगे, अभी घी बिल्कुल नहीं डाला है हमने।
जब हमारी सूजी भुन जाएगी, उसके बाद हमने जो बेसन का पेड़ा मैश करके रखे हैं, उसे डाल देंगे। उसे भी सूजी के साथ में थोड़ा सा भूंजेंगे। अभी तक अभी घी नहीं हमने डाला है। हमने काजू बादाम लिए हैं, जिसे हमने क्रश कर लिया है। नारियल ग्रेट कर लिया था। नारियल, काजू बादाम डाले हैं अभी हमने। इसे भी अच्छे से मिला देंगे, एक मिनट तक भूंजेंगे। अब इसमें डाल देंगे चीनी। आपको जितना मीठा पसंद हो उसी हिसाब से चीनी डालें। दूध की मलाई ली है। जो आपके घर में दूध आता है, मलाई जम जाती है फ्रिज में रखने से, उसी मलाई को हमने डाला है। अब इसे अच्छे से मिलाएँगे। दो चम्मच लिया है मिल्क पाउडर। इसे भी अच्छे से मिला देंगे। ये हमारी स्टफिंग बहुत टेस्टी बनती है। एक चुटकी हमने काली मिर्च डाली है। एक चम्मच घी। इससे जो आप स्टफिंग बनाओगे बहुत टेस्टी बनेगी। ऐसी स्टफिंग एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। अगर आप ऐसी स्टफिंग बना करके गुजिया बनाओगे तो आप मावा खोया की गुजिया खाना भूल जाओगे। आज हमने घर की ही चीज़ों से इतनी टेस्टी गुजिया बनाई है कि आप देखते ही रह जाओगे। एक बार तो ज़रूर ट्राई करना। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे एक प्लेट में। जब हमारी स्टफिंग ठंडी हो जाएगी, उसके बाद हम गुजिया बनाएँगे। आधा घंटा हो गए हैं, अब हम आटा को दोबारा मस लेंगे और इसकी लोइयाँ काट लेंगे छोटी छोटी। आज हम होली स्पेशल मावा, Bina mawa ki gujiya बना रहे हैं। इसमें हमने मावा का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है अभी तक। केवल सूजी और बेसन से आज हम गुजिया बना रहे हैं। कभी कभी ऐसा समय आ जाता है कि नहीं रहता है कुछ घर में मावा, ना खोया, ना कोई बाज़ार से लाता है तो घर पर ही हम बना लेते हैं घर की ही चीज़ों से जुगाड़ करके। और वही टेस्ट आएगा जैसे बिल्कुल मावा में आता है। अब इसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे पेड़ा जैसे, जिससे बेलने में आसानी होगी।
पूरी लोई बना करके रख लेंगे एक थाली में। उसके बाद लगाएँगे सूखा आटा, इसे बेल देंगे। लेंगे गुजिया बनाने वाला सांचा, उसमें लगाएँगे थोड़ा सा सूखा आटा। जो हमने स्टफिंग बनाई थी वो अच्छे से ठंडी हो गई है, अब इसे भर देंगे। इसे अच्छे से दबाएँगे, जो भी एक्स्ट्रा आटा निकला है बाहर उसे हम निकाल लेंगे। वैसे गुजिया बना करके हम पूरी रख लेंगे। एक साथ हमने बहुत सारी पूड़ी बेल ली है, इसमें मावा रखते जाएँगे। अब ऐसे ही पूरी गुजिया बना करके रख लेंगे। इस गुजिया को आप एक हफ्ता के लिए रख सकते हैं, दो तीन दिन बाहर। उसके बाद अगर आपकी गुजिया बच जाए तो इसे फ्रिज में रख दें। जब इच्छा हो कुछ मीठा खाने की तो आप इस गुजिया को एंजॉय कीजिए, क्योंकि अभी ठंडी थोड़ी कम गई है इसलिए ज़्यादा दिन इसे बाहर नहीं रख सकते हैं। क्योंकि गुजिया सभी को पसंद होती है, इसलिए एक दो दिन में ही पूरी ख़त्म हो जाएंगी गुजिया हमारी, ज़्यादा दिन नहीं चलेंगी। हमने इतनी सारी गुजिया बना ली। अब रखेंगे तेल, या फिर आप घी में तल लें या तेल में। तेल गरम करके गुजिया को तल लेंगे अच्छे से। गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे जब तेल गरम हो जाएगा। जितनी ज़्यादा गैस को स्लो रखेंगे उतनी ही ज़्यादा हमारी गुजिया क्रिस्पी बनेगी। तलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। इन्हें पलट पलट करके दोनों साइड अच्छे से गोल्डन होने तक तलेंगे।
जब अच्छे से गोल्डन सी फ्राई हो जाएँगी, उसके बाद निकाल लेंगे प्लेट में और दूसरी बार भी ऐसे ही तल करके पूरी gujiya रख लेंगे। अगर आप स्लो गैस पे gujiya तलोगे तो बहुत क्रिस्पी बनेगी आपकी gujiya और जो ऊपर बबल्स से आते हैं वो भी नहीं आएँगे। लो हमारी gujiya बन गई, एक थाली हमने gujiya बना ली। आप भी ज़रूर बनाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।